कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi vadra ने केंद्र की NarendraModi सरकार पर एक बार फिर हमला बोला है। प्रियंका गांधी ने कहा कि सरकार ने अच्छे दिन लाने का दावा किया था, लेकिन इन्होंने तो देश का ही खजाना खाली कर दिया। प्रियंका गांधी ने कहा कि बीजेपी सरकार देश का खजाना चंद पूंजीपतियों को सौंप रही है और दूसरी तरफ आम इंसान के रोजगार, काम धंधे और रोजी रोटी पर हमला कर रही है। इसी के साथ प्रियंका गांधी का सी ए ए के खिलाफ भी विरोध तेज हो गया है। अभी हाल ही में उन्होंने वाराणसी में मोदी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा था कि कांग्रेस की सरकार आई तो इस कानून को खत्म करेगी। प्रियंका ने सी ए ए और एन आर सी को काला कानून बताया और इस काले कानून को खत्म करने की मांग की। उन्होंने सभी को भरोसा दिलाया कि कांग्रेस की सरकार आई तो ये दोनों कानून लागू नहीं होंगे। उन्होंने लोगों से आंदोलन की जानकारी ली और कहा कि बिना हिंसा गांधीवादी तरीके से विरोध होना चाहिए। वाराणसी दौरे के वक्त उन्होंने अलग अलग लोगों से इस कानून के बारे में जानकारी ली। प्रियंका गांधी ने कहा कि जो कानून हमारे लोकतंत्र और संविधान की मूल भावना को चुनौती देते नजर आते हैं, हमें सड़क पर उतरकर उनका विरोध करने से हिचकना नहीं चाहिए। कांग्रेस पार्टी छात्रों, किसानों, नौजवानों सहित समाज के सभी वर्गों के साथ खड़ी है। आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी एक ऐसा लीगल सेल बनाएगी जो सी ए ए के विरोध में देश भर में जेल जाने वालों को मुकदमा लड़ने में कानूनी सहायता दे सके। इस वीडियो में इतना ही। मैं कोमल, punjab kesari Delhi से। अगर आपको हमारी ये खबर जानकारीपूर्ण लगे तो हमारे Facebook page Punjab Kesari dot com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल punjab kesari dot com को सब्सक्राइब करना ना भूलें।